जब से फोन में से हेड़फोन जाक निगलना शुरू हुआ है तब से लोगों ने वायरलेस येरफोन, वायरलेस नेकबंड, TWS को यूज़ करना चालू कर दिया है तब से ही मैं personally हमेशा एक नेकबंड प्रिफर करता हूँ जो इसकी बैटरी लाइफ होती है convenience होता है मितलब गले में लटका के रखने का तो मैं तो हमेशा से ही नेकबंड ही प्रिफर करता हूँ और पिछले अल्मुष्ट देड़ दो सालों से मैं ये Realme का Birds Wireless 2 है इसको यूज़ कर रहा हूँ अभी तक किया मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ लेके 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 अभी Realme का नार्दो का event हुआ वहाँ पर Realme ने इसका successor launch किया जिसका नाम है Realme Birds Wireless 3 और मैं आपको बताता हूँ कैसा product है भाई सारी चीज़ों बताने माला हूँ and this is the unboxing and my full review of this Realme Birds Wireless 3 so let's begin अब सवाल यह है कि यह जो Realme Birds Wireless 2 है इसको क्या यह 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 रिप्लेस कर पाएगा या नहीं वहीं जानना है सबसे पहले आप लोग unboxing देख लो वैसे look में तो भाई बहुत ही जबरदस्त है वाइट कलर में जैसे आप लोग देख रहे हो वाव भाई फोटो में इतना अच्हा नहीं दिखता लेकिन रियल लाइफ में है अच्छा है क्वालिटी भी काफी तगडी है बट यह जो प्लास्टिक का इदर यह शार पैज है यह थोड़ा सा मेरे को कंसर्निंग लग रहा है एलेडी लाइट है तीन बटन है वाल्यम अप्ट और डाउन एंसे वल्टन इसमें उल्टा था नीचे एंसे था उपर वाल्यम वागला बटन वागयरा है इसके अंतर थोड़ा सा changes तो यहां पर किया हुआ है एंड वही यह उस भी Type-C port यहां पर भी है एक यहां पर हमको paper वगरा देखने को मिलता है कुछ download वगरा करने के लिए यहां पर कुछ extra ear tips है That's it, charging करने के लिए cable यह ने दिया यह मैंने expect नहीं करता इसमें Google fast pair दिया हुआ है Let's see, इसको मैं अलग करता हूँ यहां पर चालो हो गया है Let's see, Google fast pair automatically आता है Pop up बदाए है, हो गया भाई That is very nice, connect करते हैं Serial में link app में जाके चेक करते हैं क्या क्या है यहां पर, hopefully यहां पर आगा Yes, यह आ गया है यहां पर, agree, continue Okay, update भी आ चुका है Improve system stability and all Let's update कर ही लिया जाए Okay, so update हो चुका है यहां पर सारी चीज़े आ गई है यहां पर transparency है, noise cancellation है And same, सारी चीज़े है Mode में कौन कौन सच है, आपको noise off सारी चीज़े आ गया है Sound mode है, serenade, original, pure bass, deep bass Equalizer का भी option देखने को मिलता है Equalizer से हम सारी चीज़े चेंज कर सकते है Special audio भी देखने को मिलता है Which I really don't like Dynamic base, extra base का option यहां पर आपको देखने को मिलता है Dynamic base करके Dual device connection का भी option देखने को मिल जाता है Game mode, find my phone, this is nice अच्छा, यहां पर आपको buttons के सारे जो functions है आपको यहां पर देखने को मिल जाता है आप देखो, build quality की बात करो, तो काफी lightweight है First of all And यह जो ear bird है जब मैंने मंगाया थे तो मेरे को ऐसा लगा थे थोड़ा सा चीप सा फील आ रहता है और मैं को ऐसा लग रहता है यह जो corner है तो चुबने का डर है जड़ा भी नहीं चुबा यह नहीं चुबा यह नहीं चुबने का कोई चांस नहीं होता है यह इस तरह से बैट आइसा फ्लैट बैट था आपके skin पे तो चुबता नहीं चुबता नहीं प्लस यह IP55 रेटेड है तो अगर पानी वानी जाता है dust together dust and water resistance basically जादा आपको tension लेने की जोड़ात नहीं तो मैं बारिश में भी यूज़ करता हूँ अइसा ही product चाहिए जो बारिश वारिश में reliable हो earbud का यह दोनों module है यह पूरा plastic में है काफी मजबूत है कहीं से मेरे को कोई शिकायत नहीं है यह जो ear का cable है यह वाला particular जो neck पर बेटा यह भी अच्छा है और अच्छे material से बनाया भाई neck पर को eaching या फिर ऐसा कुछ problem मेरे को फीर्स नहीं हुआ even जो यह cable की quality यह भी काफी मजबूत है जैसे यह वाला cable था यह एकदम simple था इसमें थोड़े में तो मैंने earbud का यह जो tip है इसको change किया जो मेरे कान के लिए comfortable है वह अला मैंने यूज किया फिर सारा discomfort कतम हो गया and आपने बहुत सारी वीडियो में भी देखा होगा मैं neckband को continuously दिन भर 2400 गंटा और मुश पहन के रखता हूं तो भाई मेरे को जर्रा भी comfort में शुन है बहुती ज्यादा comfortable है अब देखो भाई यह वाला earbud ना compare to that realme birds wireless 2 वह 22 का था यह 800 रुपे का प्राइस कम हुआ है तो यह बहुत बड़ी चीज़ है मैं यही सुतर था कि sound quality में क्या compromise किया है इसके अंदर LDAC निकालके इन लोग ने special audio का support दे लिया है which I personally do not like को दिखाऊं तो यहां पर एक special audio करके यह जो special audio है यहां ते turn off turn on कर सकते हो basically जैसे आप यह turn on करते हो तो चारो तरफ से आवाज आपको सुनाई देगी turn off करोगे तो खाली stereo आपको आवाज सुनाई देगी but to be very honest मेरे को इता कुछ खास लगा ने special audio बाकि यह जो है मतलब ऐस तो भाई यहां पर बहुत सरे modes हैं आप देगा sound effects में पहले जाओगे आप यहां पर multiple चीज़ें हैं जैसे आपको custom equalizer देखने को मिलता है तो आप अपने taste के साब से पूरा frequency उसको change कर सकते हो जो आपको पसंद आती है जितनी पसंद आती है वैसा रख सकते हो भाई and इतना ह पर रखता हूं तोड़ा सा आवाज मिले को clarity जाद अच्या है तो audio सबसे जादा important है मेरे लिए तो मैं हमेशा serenate पर रखके ही सुनता हूं original audio और serenate के बीच में music सुनना है deep bass वाला तो मैं deep bass पर दालता हूं यह pure bass पर दालता हूं usually मैं serenate और original पर रखता हूं और यह special audio हम हमेशा off रहता है dynamic bass on रखता हूं मैं इसको zero पर ही रखता हूं जादा है उसको change नहीं करता हूं तो volume enhancer जो है इसको मैं हमेशा on रखता हूं इसके अंदर LDAC codec missing है तो क्या यह LDAC नहीं होने क्यों जिससे इसका बहुत जाता disadvantage है इसके अंदर I don't think so because sound quality है LDAC on करना के बाद जै आपको काफी balance sound signature मिलेगा and 60-70% is enough काफी loud है तो आपको tension लेने के ज़रूत नहीं है अठास रोपे में तो भाई इससे better I don't think so मिलेगा जितने मैंने टेस्ट है और mind you मैंने बहुत सारे neckbands test करे हैं तो I don't think so इससे better आज की date में कोई भी sound quality offer करता है besides the realme birds wireless 2 जो इसके तक्कर प object पर इसके लिए spend किया मैंने आपको बताया क्योंकि वो सबसे important है और यहां पर मैं को कोई शिकायत नहीं है भाई I am really happy with this quality मैं सबसे superb call quality आती है मैं यहां पर आपको live call quality सुना देता हूं अभी जो आपको audio सुन रहे हो यह in neckband की mic का audio है लेकिन मेरे फोन मेरे चाहर नहीं हो रहा सामने वाले के फोन में रिकारड हो रहा जिसको मैंने काल किया अधरन नहींन में इसKY आपको ऐफे जी तो मैं सबसेने की मारें है खुए टनी की फोन आपको हो यहां ग्वादरबा right you call quality के मामले में बहुत ही जबरदस्ता है कोई भी शिकायत है नहीं मुझे यहाँ पर अब अगर उसके बाद लेटेंसी की बात करो तो यहां पर हमों को 45 अब अब अगर बैटरी लाइफ की बात करो तो यहां पर मेरे को एक तगड़ा मेजर इंप्रूव्मेंट देखने को मिला है इनके अंदर की जो बैटरी लाइफ थी अभी मेरे को 7 गंटा 6 गंटा ही मिल थी अल्मोस्ट एक साल पुराने हो गए तो 7 गंटा या 8 गंटा मैक्स पकड़ो उतना मिलता था लेकिन भाई इसकी जो बैटरी लाइफ है वह बहुत ही जादा लाज जवाब है 40 आवर्स का प्लेबैक लोग ने बोला है एंड दस मिनट की चार्जिंग पर 25 गंटे का प्लेबैक बोला है मैंने टेस्ट करा है आप लोग देख लो ओके गाई सो जैसे आप लोग देख रहे हो रियल में ख्लेम करता है कि अगर दस मिनट चार्ज करते हो तो 25 गंटे का आपको प्लेबैक देखने को मलता है अब यह कंपलीटली डेड हो चुका है बिल्कुल भी चार्जिंग नहीं है इसके अंदर राइने इसको कंपलीटली डेड कर दिय जो बाके नीचे स्पेशल आउडियो जो है यह तो आफिर रहेंगा यह पसंद भी नहीं है और यह सीरो पे है वॉल्म इन हांसर भी ऑन रहता है ठीक है बाके सारी चीज़ नॉर्मल मोड बे हैं अब में क्या करता हूं आपर यह जो 24 गंटे का म्यूसिक इसको चला देता है वालिम पर बजाएंगे एएंसी ओन रखे लिए फुल वॉल्म पर बजा रहे हैं और यह फूल वॉल्म पर देखते हैं कितना डाइं चलता है अभी टाइम देख लो बच्चे बारा मिनट और है रात के लात के लिएदिगा देख लिए लगा दिखा जाएंगे अग्या आपको मिल लाएगा आराम से बैटर लाएग एंड मेरे को बहुत तकड़ा लगा भाई मेरे एरबर्ट से अच्छा काता आप ग्रेट डिक्निक मिला और यह पर्टिक्लिर रीधन के हुए जैसे मैं यह वाला एरबर्ट पर शिफ्ट करने वाला हूँ बाकि एक्स्ट्रा रीधन कर सकते हो। envy on on earth कर सकते हो। वालम इनहांसी उनओ अफ कर सकते हो।adamentegan का अप देखने को मिल जाता है। इससे होता ही है कि मतलब का music pause हो गया था and इसके पर shift हो गया and and वापस देखो जैसे call cut किया वापस उस पर shift हो and music play हो गया तो एक साथ आप दो devices में connect कर सकते हो तो यह बहुत अच्छा feature में को लगा यहां पर and यहां से आप directly control कर सकते हो किससे connect रहे किससे ना connect रहे तो यह बहुत अच्छी button है एक दो तीन चार चार बार press किया hopefully बच जा है see बचने लगा तो मैं अपने phone को अगर मेरा phone यहां वह ही पड़ा है तो मैं directly इस बटन से इसको डून सकता हूँ which is crazy वही मेरे को बहुत अच्छा लगा and यहां पर गूगल का तो support ही है कि मतलब मैं इस मतलब phone से जैसे यहां पर जाके phone की setting में find device में जाके मैं directly इसको भी डून सकता हूँ ring करूँ है यहां पर ring device मतलब loud sound है सुनाई दे सकते आपको अच्छा का ता loud sound आ रहता तो मतलब आप कहीं से भी डून सकते है तो यह बढ़िया चीज है तो बहुत सारे features है और अब बात करें अगर comparison की तो भाई 17 रुपे का मेकों मिला था है पहले ही sale में मैंने लिया था अभी के टाइम पर 18 रुपे आता है और यह वाला realme birds wireless 2 मैंने 22 रुपे में लिया था अभी के टाइम पर आपको oneplus के मिल जाएंगे board के मिल जाएंगे neckband बट अठरा सो रुपे म है अब मेरा जो regular use वाला neckband है वो यही होगा आज की बात से या फुल recommendation भाई नीचर description में link भी दे दूँगा अगर आपको को चाहिए तो check out कर लेना बाकि इतना है तैसी उड़ो में I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो बढ़ाइक श्या सब् कर दो यूख वाई